हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Nvidia graphic card RTX 3060 driver कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11, 10, 8, 7 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है Nvidia Driver Download, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये एनवीडिया का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रोडक्ट टाइप। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने हिसाब से प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लेना है। आपके केस में कौन सा ग्राफिक कार्ड है उसके हिसाब से यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। मेरे केस में जियोफोर्स का है, इसलिए मैं यहाँ पे जियोफोर्स सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपके केस में कोई अदर होगा तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रोडक्ट सीरीज दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने हिसाब से प्रोडक्ट सीरीज सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे अलग अलग प्रोडक्ट का सीरीज होता है तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपके केस में कौन सा प्रोडक्ट है उसके हिसाब से यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं अपने केस में geforce RTX 30 select करूंगा, क्योंकि मेरे केस में RTX 3060 graphic card है। आपके केस में RTX 40 होगा यानी 40 का सीरीज होगा तो 40 सेलेक्ट कर सकते हैं। इससे नीचे वाला वर्जन होगा तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको वो प्रोडक्ट दिख जाएगा, जो भी ग्राफिक कार्ड होगा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो आपके केस में जो भी आप यहाँ पे ग्राफिक कार्ड है आपके हिसाब से वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। मेरे केस में 3060 है, यहाँ पे मैं क्या करूंगा 3060 सेलेक्ट करूंगा। आपके केस में जो ग्राफिक कार्ड होगा वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम, यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग सिस्टम सेलेक्ट कर लेना है। यदि आप विंडो 11 के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पे विंडो 11 सेलेक्ट कर सकते हैं। विंडो 10 के लिए कर रहे हैं 64 बिट के लिए तो यहाँ पे विंडो 10 के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं। विंडो 7 के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पे विंडो 7 के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। या 32 बिट का भी होगा तो भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा, इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। या 32 बिट का विंडो 7 होगा तो भी इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। विंडो 11 है तो यहाँ पे आपको विंडो 11 सेलेक्ट कर लेना है। मेरे केस में विंडो 11 है इसलिए मैं क्या करूँ यहाँ पे विंडो 11 सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपके केस में जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम होगा यहाँ पे आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेने हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड टैब दिख जाएगा, तो आपको क्या करना है यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख जाएगा। यदि आप गेमिंग के लिए करना चाहते हैं तो ये गेम ड्राइव सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपको केवल स्टूडियो ड्राइव चाहिए तो यहाँ पे आप स्टूडियो ड्राइव सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप अपने हिसाब से लैंग्वेज भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड, तो आपको क्या करना है यहाँ पे डाउनलोड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
या नहीं तो आपके केस में ऑटोमेटिक डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। या नहीं तो आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी EXE को सेव करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। आप अपने हिसाब से वो पाथ यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से EXE डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रॉपर्टी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आप क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप करके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर ही क्लिक करके आपको इंस्टॉल करना है। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख जाएगा। यदि आप एनवीडिया ग्राफिक कार्ड और जियोफोर्स दोनों इंस्टॉल करना चाहते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। केवल एनवीडिया कार्ड का आप ड्राइवर ही इंस्टॉल करना चाहते हैं तो सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। यानी तो आप गेमिंग प्लस रिकॉर्डिंग करने के लिए यूज करना चाहते हैं तो इसको सेलेक्ट कर सकते हैं पहला वाला ऑप्शन, यानी तो रिकॉर्डिंग करने के लिए भी आप यूज करना चाहते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपको रिकॉर्डिंग नहीं यूज करना है, आप गेमिंग के लिए यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप सिंपल यहाँ पे ग्राफिक कार्ड का ड्राइवर ही सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद I agree के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। एग्री एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे भी आपको दो ऑप्शन दिख जाएगा, एक तो कस्टमाइज दिख जाएगा, एक यहाँ पे एक्सप्रेस दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। यदि आप कस्टमाइज इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो कस्टमाइज सेलेक्ट कर सकते हैं, एक्सप्रेस इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप एक्सप्रेस सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है।
इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद इस तरह से यहाँ पे कंप्लीट लिखा हुआ आ जाएगा, यहाँ पे आके रुक जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा रीस्टार्ट नाउ, तो आपको क्या करना है, रीस्टार्ट नाउ के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब यदि आप इस EXE को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो आप यहाँ से इसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा जियो फोर्स। यदि आप इसको गेमिंग के लिए यूज करना चाहते हैं, रिकॉर्डिंग के लिए यूज करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप इसको ओपन करके यूज कर सकते हैं। आप देख रहे हैं क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा, लॉगिन कर लीजिएगा। उसके बाद जो भी आप सेटिंग करना चाहते हैं यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेटिंग कर लीजिएगा और उसके बाद इसको आप रिकॉर्डिंग के लिए यूज कर सकते हैं, गेमिंग के लिए यूज कर सकते हैं, ओवरले के यूज कर सकते हैं, स्ट्रीमिंग के लिए यूज कर सकते हैं। यदि आप यहाँ पे एनवीडिया का कंट्रोल पैनल ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप ओपन कर सकते हैं, यहाँ पे भी दिख जाएगा, या नहीं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आपको एनवीडिया का कंट्रोल पैनल दिख जाएगा, यहाँ से भी क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। दोनों में से कहीं से भी क्लिक कर लीजिएगा तो इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कौन सा ग्राफिक कार्ड है, कौन सा ड्राइवर इंस्टॉल है, यहाँ पे हो दिख जाएगा। इसके बाद जो भी सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सेटिंग कर सकते हैं। थ्री डी सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, कैप्चर साउंड के लिए करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, रिजोल्यूशन चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप रिजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो भी चेंजेस करना चाहते हैं यहाँ से आप चेंजेस कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से जो भी सेटिंग करना चाहते हो यहाँ से आप कर सकते हैं और उसके बाद आप इसको यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.